क्या आप परिशान हैं, तो आप अपनी जनम कुंडली और पूजा के लिए दो फल लेकर नई दिल्ली में गुरु रजनीच रिषी जी से मिलें और बिना किसी फीस के अपने ग्रेहों की परिशानियों को दूर भगाएं गुरु जी से मिलने के लिए अपॉइंटमेंट लें फोन नमबर 011-450-51710 पर अथवा 9818-144-257 पर गुरु जी से मिलने का समय है सुभे 11 बजे से दुपहर 2 बजे तक या दुपहर 3 बजे से शाम 6 बजे तक गुरु जी किसी भी प्रकार की कोई फीस नहीं लेते हैं जन कल्यान के लिए फ्री सेवा करते हैं गुरु जी का अड्रेस है 38-18 बैक साइड एंट्री इस्ट पटेन लगर न्यू डेली तो निश्चित रूप से मैं आपको वाइदा करता हूँ कि मैं आपके भाई साथ की संतान से संबंदित सभी प्रकार की अर्चनों को दूर कर उन्हें फाइदा पहुँचाने का पूर्ण प्रियास करूँगा जै शनी देव आईए अब गुरु जी से जानते हैं गुरु जी यदि शनी घ्र है किसी का खराब हो तो वैसा व्यक्ति क्या दान करें देखो मित्रो अगर शनी भगवान शनी घ्र है आप से रुष्ट है यानि वो आपकी जनम कुंडली में रुष्ट अवस्था में आकर विपरीत फल देने वाली अवस्था में आकर बैठे हुए है तो साफदान हो जाईए क्योंकि आपने पिछले जनम में कुछ बुरे करम अवश्य किये होंगे जिसके कारण उनका फल शायद उस जनम में नहीं मिल पाया होगा किसी वजह से आपकी आयू समय समाप्त हो रही होगी जब आपके बुरे करमों का जो घड़ा था यानि पाप करमों का जो घड़ा था वो भरा तो इस समय आपकी आयू समाप्त हो गई होगी, तो आपको उसके फल उस जनम में नहीं मिले, जिसके कारण आपकी जनम कुंडली में इस समय शनी देव या शनीग है, रुष्ट अवस्था में आकर विपरीत पल देने वाली अवस्था में आकर बैठे हैं, तो सब से पहले तो आप अपने आच्रन को अपने कर्म को सुधार लीजिए बिना किसी जिजक के कोई भी गलत कारे से अपने आपको हमेशा हमेशा के लिए दूर कर लीजिए भगवान शनी देव से मिलकर उनकी मूर्ती के सामने खड़े ओकर उनको वचन दीजिए कि आज के बाद मैं अपनी पूरी जिन्दगी में कोई भी गलत कारे किसी भी कीमत पर नहीं करूँगा उसके बाद भगवान शनी देव को सरसों के तेल का दान करिए आप उरद की साबत उरद की काले महा की दाल जिसे बोलते हैं उसका दान करिए किसी गरीब मोची को काले चाते का दान कर सकते हैं काले चश्मे का दान कर सकते हैं अंधे बिकारी को चाते का दान काले चाते का दान कर सकते हैं यह वह शनी देव भगवान से संबंदित उपाए हैं इनके कारण धीमे धीमे शनी देव जी की पीड़ा शान्त होती है या कोई जादू ही उपाए नहीं है जितने भी ग्रहेदान से सम्मंदित उपाए हैं वो जादू ही उपाए नहीं है कि आपने कहा गुरू जी मैंने पांक शे बार कर लिया हो गया काम अब तो मगर मेरे को तो कोई फल नहीं मिल रहा लेकर अगर आप संतोशी किसम के जीव हैं आप निरंतर करते जाएए भगवान की पूजा अचना कर रहे हैं किसी को कुछ नहीं दे रहे हैं तो निश्चित रूप से एक समय ऐसा आएगा जब भगवान आपकी श्रधा को देखकर आपकी भक्ती को देखकर आपके दान इत्यारी को देखकर आपसे प्रसंद होकर आपको शुब फल पर दान करना शुरू करेंगे लेकिन आगर आप इतनी प्रितिच्छा नहीं कर सकते आपके पास इतना समय नहीं है आप कोई करेजल्ट चाहते हैं तो उसका एक ही सर्वस्ष्ट तरीका है वह है आप अपनी जनम कुंडली लेकर किसी योग विद्वान ब्रहमन से मिलें जिसे एस्ट्रोलोजी में महारत ह आसिल हो या आप हमारे स्क्रीन पर आ रहे हैं नंबरों के द्वारा हमारी वेबसाइट के जो स्क्रीन पर दिखाई दे रही है www.shanidev.us के द्वारा या हमारी वेबसाइट पर आ रहे हैं स्काइप के बटन के द्वारा हम से संपर्क इस्थापित कर अपनी कुंडली में आ गुरु जी से कुछ गुरु जी ने मुझे कोई उपाय बताया था वो मैंने जन्म कुनली दिखा कर लिया तो कल मुझे कोई फायदा पहुँच जाएगा इन फायदे को पहुँचने में कम से कम 43 दिन का समय तो लगता ही है जो शुरू हो सकें आपको वो फायदे तो इतना पेशेंस अगर आपके अंदर है तभी इन उपाय को करने का आपको फायदा होगा और जैसा कि पीछे हम चर्चा कर रहे थे भगवान शनी देव इस ब्रह्मांड के नियायदीश है जैला दिकारी है डंडा दिकारी है तो जैल से सममंदित जो व्यक्ती मुकदमे बाजी कोट कचेरी और जैल से समम्दित किसी भी प्रकार की पीडा से ग्रसे थें उन व्यक्तियों को शिगर ताशिगर फायदा पहुंचाने का मैं वचन देता हूँ अगर आप अपनी जनमकुनली लेकर मुझसे मिलते हैं आप किसी भी प्रकार की जेल से सम्बंदित यातना को भोगत रहे हैं आप कोट कचेरी के जहंगजटों में फसे हुए हैं तो आप निश्चित रूप से फाइदा प्राप्ट करेंगे अगर आप अपनी जनमकुनली लेकर समय लेकर इस किंग पर आ रहे हैं नंबरों पर मुझसे संपर्क करते हैं तो मैं आपको वचन देता हूँ मैं निश्चित रूप से आपको फाइदा अवश्य कराऊँगा इसके साथ मैं एक रिक्वेस्ट सभी दर्शक गणों से अवश्य करूँगा आज सनातन टीवी के माध्यम से कि मैं अगर कोई व्यक्ती तिहार जेल से सम्मंदित हमारी कोई मदद कर सके जिसके दोरा मैं गुरुमा रुकुमनी को हफते में एक बार वहां ससंग कीरतन करने के लिए भगवान शनी देव के ससंग कीरतन के दोरा वहां के जो इनमेट्स हैं जो वहां रहते हैं उन लोगों को कोई फाइदा पहुँचा सकूं तो यह मेरे लिए बहुत सोभागे की गर्व की बात होगी तो ऐसा कोई व्यक्ति जो हमारे विहाब पर तिहार जियल से कोई कम्यूनुकेशन करके हमारी एक पर्मानेंट एक एपॉइंटमेंट फिक्स करा दे कि हमें एक फिक्स डे पर वहां पर ससंग कीरतन के लिए ससंग प्रवचन के लिए जाना है तो उसका मैं बहुत आभारी रहूँगा यह मैं सनातन टीवी के माध्यम से सबी द्रशक गणों से निवेधन करता हूँ जै शनी देव गुरु जी यदि राहू ग्रह किसी का खराब हो तो उस व्यक्ति क्या आप परिशान है तो आप अपनी जनम कुंडली और पूजा के लिए दो फल लेकर नई दिल्ली में गुरु रजनीच रिषी जी से मिले और बिना किसी फीस के अपने ग्रहों की परिशानियों को दूर भगाएं गुरु जी से मिलने के लिए अपॉइंटमेंट लें फोन नंबर 01145051710 पर अथवा 9818144257 पर गुरु जी से मिलने का समय है सुभे 11 बजे से दुपहर 2 बजे तक या दुपहर 3 बजे से शाम 6 बजे तक गुरु जी किसी भी प्रकार की कोई फीस नहीं लेते हैं जन कल्यान के लिए फ्री सेवा करते हैं गुरु जी का अड्रेस है 38-18 बैक साइड एंट्री इस्ट पटेन लगर